आज हम सीखेंगे रेखा-आलेख के बारे में। कई बार समय के साथ साथ आंकड़े यानी डेटा भी बदलते हैं। जैसे अलग अलग दिनों में कक्षा में उपस्थित विद्यार्थियों की संख्या बदल सकती है। ऐसे आंकड़े रेखा-आलेख यानी Line Graph द्वारा प्रस्तुत किए जाते हैं। इसी तरह एक कार द्वारा विभिन्न समयों पर तय की गई दूरियां भी बदल सकती है, जिसे इस प्रकार रेखा-आलेख के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। एक फल विक्रेता की सप्ताह के प्रत्येक दिन की कमाई भी बदल सकती है, जिसे हम इस प्रकार निरूपित कर सकते हैं। यहाँ एक रेखा-आलेख दर्शाया गया है। क्या आप बता सकते हैं वह क्या सूचना देता है? सोचिए सोचिए। यह रेखा-आलेख हमें एक घड़ी निर्माता कंपनी द्वारा प्रत्येक महीने में की गई बिक्री से संबंधित सूचना देता है। आप देख सकते हैं कि प्रत्येक महीने में हुई घड़ियों की बिक्री विभिन्न बिंदुओं से दर्शाई गई है, जिन्हें रेखाखंडों से जोड़ा गया है। इसी तरह रेखा-आलेख में आंकड़ों को बिंदुओं से दर्शाया जाता है, जिन्हें रेखाखंडों से जोड़ा जाता है। दर्शाए गए आंकड़े हमें बताते हैं कि यह विभिन्न महीनों में घड़ियों की अलग अलग बिक्री हुई है। इसी तरह रेखा-आलेख समय के साथ आंकड़ों में परिवर्तन दर्शाता है। इससे हमें आंकड़ों का प्रारूप यानी पैटर्न पता चलता है। जैसे यहाँ हम देखते हैं कि जनवरी से मार्च तक बिक्री घटती गई है, जबकि मार्च के बाद बिक्री बढ़ती गई है। इसी तरह दर्शाए गए सभी महीनों में सबसे कम घड़ियों की बिक्री मार्च में हुई है। चलिए एक उदाहरण से रेखा-आलेख खींचना सीखें। एक कार अपने शुरुआती स्थान ए से 250 किलोमीटर दूर स्थान बी पर जाती है। विभिन्न समयों पर स्थान ए से कार की दूरी इस सारणी में दर्शाई गई है। अब इन आंकड़ों को रेखा-आलेख पर निरूपित करें। हम एक वर्गांकित कागज लेंगे। इस पर क्षैतिज रेखा यानी हॉरिजॉन्टल लाइन खींचेंगे, जिसे x अक्ष कहते हैं। हम x अक्ष पर समय दर्शाएंगे। इसी तरह हम एक ऊर्ध्वाधर रेखा यानी वर्टिकल लाइन खींचेंगे, जिसे y अक्ष कहते हैं। इस पर कार की स्थान A से दूरी अंकित करेंगे। यह दूरी दर्शाने के लिए हम ऊर्ध्वाधर रेखा पर एक इकाई बराबर 50 किलोमीटर पैमाना लेंगे। अब हम आंकड़ों को बिंदु द्वारा अंकित करेंगे।
दोपहर 12 बजे स्थान ए से कार की दूरी 0 किलोमीटर है, इसलिए हम दोपहर 12 बजे की ऊर्ध्वाधर रेखा और 0 किलोमीटर को दर्शाने वाली क्षैतिज रेखा के प्रतिच्छेदन यानी इंटरसेक्शन पर बिंदु अंकित करेंगे। इस तरह दोपहर 1 बजे स्थान ए से कार की दूरी 50 किलोमीटर है, इसलिए हम दोपहर 1 बजे की ऊर्ध्वाधर रेखा और 50 किलोमीटर को दर्शाने वाली क्षैतिज रेखा के प्रतिच्छेदन पर बिंदु अंकित करेंगे। इसी तरह हम सारणी में दिए गए सभी आंकड़ों को बिंदु द्वारा अंकित करेंगे। अब हम इन बिंदुओं को रेखाखंडों से जोड़ेंगे। इससे हमें स्थान ए से विभिन्न समयों पर कार की दूरी का रेखा-आलेख प्राप्त होगा। इस रेखा-आलेख की सहायता से अब हम दिए गए समय पर कार की स्थिति अवश्य बता सकते हैं। रेखा-आलेख की सहायता से आंकड़ों के दो समूहों की तुलना आसानी से की जा सकती है, जिसे हम अगले वीडियो में कुछ उदाहरणों से समझेंगे। आज हमने सीखा रेखा-आलेख। अगले वीडियो में इनसे जुड़े कुछ मजेदार उदाहरण देखेंगे।